Hello friends, this is Arpita. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही यूनिक सी रेसिपी जिसे आपने इससे पहले ना देखा होगा ना ही सुना होगा। बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है ये, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। और साथ ही हम इसे बनाने वाले हैं गेहूं के आटे से, तो ये टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी होगी। और इसे आप बोल सकते हैं चॉकलेट टैकोज़ या क्रीम टैकोज़ भी बोल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। क्रीम टैकोज़ बनाने के लिए सबसे पहले एक बाउल में डाल देंगे 1 कप गेहूं का आटा, आधा कप पिसी हुई चीनी या पाउडर्ड शुगर, 1/4 कप कोको पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, 1/4 चम्मच बेकिंग सोडा और ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को एक बार मिक्स कर देंगे। और अभी इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो मैं ये रिफाइंड ऑयल ले रही हूँ, सनफ्लावर ऑयल, क्योंकि बिना स्मेल वाला ऑयल इसमें चाहिए होता है हमें। और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच वनीला एसेंस। और अभी इसमें दूध डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। जितना दूध की ज़रूरत होगी उतना इसमें डालते जाएंगे। दूध आपको रूम टेम्परेचर पर लेना है, बिल्कुल भी फ्रिज का ठंडा दूध ना लें, ना ही गर्म दूध लें। देखिए थोड़ा थोड़ा करके दूध डालते जाएंगे, जिससे बैटर पतला ना हो, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ये डालें। ये रेसिपी बनाना बहुत आसान है और बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो आप एक बार अपने बच्चों के लिए भी इसको ज़रूर ट्राई करें। इसमें बेकिंग का भी कोई झंझट नहीं है और ये केक की तरह एकदम बहुत ही टेस्टी लगती है। इस बैटर को बनाने में 2 कप मिल्क यूज़ हुआ है और बैटर अभी रेडी हो चुका है। तो अभी इस बैटर से हमें पैनकेक्स बनाकर रेडी करने हैं। तो ये देखिए मैंने गैस पर तवा गर्म होने रख दिया है और अभी ये मैं मेजरिंग कप से ही ना 1/4 कप इस पर बैटर डाल रही हूँ। आप किसी से भी चमचे से भी डाल सकते हैं, बट ये ना एक जैसे साइज़ के रहें इसलिए मैंने ये कप यूज़ किया है। ये देखिए इस पर बैटर डालने के बाद इसको थोड़ा सा तवे को ऐसे पकड़ कर इसे चारों तरफ फैला देंगे। ये देखिए एकदम राउंड शेप में ये आ गया है। अभी हम इसे कवर करके 3 से 4 मिनट तक सिम गैस पर पकने देंगे। ये देखिए अभी इधर बबल्स आने लगे ना, तभी इसको बस हमें पलट देना है। ये देखिए बबल्स दिख रहे हैं ना, बस अभी हम इसे पलट देंगे। और मैंने कोई भी घी ऑयल कुछ भी नहीं यूज़ किया है इसको सेकने में, ये आप ध्यान रखें। और ये देखिए दूसरी साइड से भी हो चुका है। दूसरी साइड से सिर्फ हमें 1 मिनट तक ही पकाना होता है क्योंकि वो ऑलरेडी पक चुका होता है। ये देखिए बस अभी इसे प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह से बाकी बैटर के भी पैनकेक्स बनाकर रेडी कर लेंगे। देखिए अभी मैंने ये 4 पैनकेक्स बनाकर रेडी किए हैं और इधर मैंने ये व्हिपिंग क्रीम लिए हैं और अभी हम इसे अच्छे से व्हिप कर लेंगे। तो इलेक्ट्रिक बीटर की हेल्प से मैं इसको व्हिप कर रही हूँ। ये देखिए इस क्रीम को अच्छे से स्टिफ पीक्स आने तक बीट करना होता है। ये देखिए अभी स्टिफ पीक्स आ गए हैं, मीन्स ये क्रीम बनकर रेडी हो चुकी है। तो अभी इसे एक स्पून के हेल्प से हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अभी मैं इसमें एक घर का जुगाड़ कर रही हूँ। ये एक पॉलीथीन मेरे पास है, इसको मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया था और मैं इस क्रीम को इसके अंदर भर रही हूँ। अगर आपके पास आइसिंग बैग्स हैं तो आप वो यूज़ कर सकते हैं या फिर आप स्पून से भी कर सकते हैं, बट इससे थोड़ा शेप अच्छा आता है इसलिए मैंने इस बैग में रख लिया। और अभी इधर से मैं इसको कट कर दूँगी थोड़ा सा। देखिए यहाँ से मैं थोड़ा सा इसको कट कर दूँगी। और अभी ये मैंने पैनकेक्स ले लिए हैं जो हमने बना कर रखे थे। इनको ना हल्का सा फोल्ड करना है, इस तरह से नहीं करना है कि ये टूट जाए। बहुत ही सॉफ्टली इसको देखिए धीरे धीरे से थोड़ा सा फोल्ड करना है जो ये टैकोज़ की शेप ले लें। ये देखिए बस इस तरह से थोड़ा थोड़ा इनको हमें फोल्ड करना है। और बस अभी हमें इसमें क्रीम फिल करना है। तो ये एक पैनकेक को मैं इस तरह से हाथ में उठा रही हूँ और इसमें ये क्रीम को फिल कर रही हूँ। देखिए इस तरह से आप इसे कर सकते हैं या आप स्पून से भी कर सकते हैं, स्पून से भी इजीली हो जाता है। बस इस तरह से ही थोड़ा अच्छे से लग जाता है, दिखने में थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। और अभी देखिए इसको थोड़ा सा हाथ से दबा देंगे, टाइट ना दबाएं, थोड़ा सा दबाएं बस। और अभी इधर मैंने लिए हैं स्प्रिंकल्स और इनके ऊपर ये स्प्रिंकल्स डाल देंगे जिससे कि ये और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेंगे और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। बच्चों को वैसे भी कलरफुल चीज़ें बहुत पसंद आती है ना, तो आप भी अपने बच्चों के लिए ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे ज़रूर बताएँ कि आपके बच्चों को ये कैसा लगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी और भी मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर दें।